Principles of Systematics module 218, class Mammalia. Class Mammalia के अंदर ऐसे एनिमल्स शामिल हैं जिनको हम तीन कैटेगरीज के अंदर डिवाइड करते हैं। एक इनकी क्लास प्रोटोथीरिया है, एक मेटाथीरिया और तीसरी जो इनकी क्लास है उसको हम प्रोटोथीरिया, मेटाथीरिया और यूथीरिया कहते हैं। अब प्रोटोथीरिया ऐसी क्लास है जिसको हम एग लेइंग एनिमल्स कहते हैं। जो मेटाथीरिया है इनको हम पाउच्ड मैमल्स कहते हैं और प्रोटोथीरिया, मेटाथीरिया और यूथीरिया जो है, यूथीरिया के अंदर प्लेसेंटल एनिमल्स आते हैं। अब अगर हम प्रोटोथीरिया की एग्जाम्पल की बात करें तो इसके अंदर स्पाइनी एंट ईटर्स शामिल हैं, डकबिल प्लेटिपस शामिल है। उसके बाद अगर हम मेटाथीरिया की बात करें तो इसके अंदर क्योंकि पाउच मैमल्स हैं और इसके अंदर कैंगरू शामिल है और जितने भी एडवांस एनिमल्स हैं जैसे ह्यूमंस हैं, रैट है, कैट, डॉग, ये सारे प्लेसेंटल एनिमल्स के अंदर शामिल हैं। अब जो प्लेसेंटल एनिमल्स हैं, यहां पे जो एम्ब्रियो है और जो मदर है उसकी बॉडी के अंदर एक कनेक्शन मौजूद होता है जिसको प्लेसेंटा कहते हैं। इस प्लेसेंटा के जरिए जो एम्ब्रियो है उसको फूड मिलती है, उसको रेस्पिरेशन का प्रोसेस, उसको ऑक्सीजन मिलती है और क्योंकि उसका अपना जो एक्सक्रीटरी सिस्टम है वो अभी सही तरीके से काम नहीं कर रहा होता, उसके जो वेस्ट प्रोडक्ट हैं उसको बॉडी से रिमूव करना होता है, तो जो वेस्ट प्रोडक्ट हैं वो बेबी या जो फीटस है उसकी बॉडी से मदर की बॉडी के अंदर प्लेसेंटा के जरिए आते हैं। अब अगर हम मैमल्स के जनरल करैक्टर्स की बात करें तो these animals are warm blooded, hairy and mammary और milk producing glands are present in these animals. यानी इनकी बॉडी के ऊपर हेयर्स मौजूद हैं, उसके अलावा इनके अंदर मैमरी ग्लैंड्स मौजूद हैं और ये वार्म ब्लडेड एनिमल्स हैं, यानी ये अपने बॉडी का जो टेम्परेचर है उसको रेगुलेट करते हैं। जैसे अगर हम ह्यूमंस की बात करें तो ह्यूमंस अपना बॉडी टेम्परेचर फिक्स रखते हैं, 37 डिग्री ये मेंटेन रखते हैं। इसी तरीके से ऑयल ग्लैंड्स जिसको हम सेबेशियस ग्लैंड कहते हैं, स्वेट ग्लैंड्स इनके अंदर मौजूद होते हैं, इनकी स्किन के अंदर ये पसीना पैदा कर सकते हैं, सीबम पैदा कर सकते हैं। Teeth are of different types.
जैसे ह्यूमंस की अगर हम बात करें तो ह्यूमंस के अंदर दो किस्म के टीथ होते हैं, एक परमानेंट टीथ होते हैं और एक ऐसे टीथ होते हैं जो परमानेंट नहीं होते। इसी तरीके से टीथ की फिर डिफरेंट टाइप्स होती हैं। इसके अंदर इंसाइजर्स हो सकते हैं, इनके अंदर प्रीमोलर हो सकते हैं, इनके अंदर मोलर हो सकते हैं और इनके अंदर कैनाइंस हो सकते हैं। इसके अलावा except few mammals possess cervical vertebrae, the skull is dicondylic, यानी इनके अंदर जो ऑक्सीपिटल कंडाइल की तादाद है वो दो है। उसके बाद अगर हम मैमल्स के अंदर रेस्पिरेशन की बात करें तो जो रेस्पिरेशन है वो लंग्स के जरिए होती है। एम्फीबियन के अंदर हमने देखा कि लंग्स के जरिए होती है, उनके स्किन के जरिए भी हो सकती है, अर्ली डेवलपमेंटल स्टेजेस के अंदर गिल्स के जरिए होती है। जो रेप्टाइल्स थे उनके अंदर लंग्स थे, बर्ड्स के अंदर भी लंग्स थे, मैमल्स के अंदर भी लंग्स मौजूद हैं जो कि एफिशिएंट हैं। लेकिन अगर हम मैमल और बर्ड्स के लंग्स को कंपेयर करें तो जो एफिशिएंसी है बर्ड्स के लंग्स की वो कंपैरेटिवली बेहतर है। इसी तरीके से इनके अंदर एक ऑब्लिक पार्टीशन मौजूद है जिसको हम डायाफ्रेम कहते हैं, जो कि एब्डोमिनल कैविटी को चेस्ट कैविटी से सेपरेट करती है। उसके अलावा coelom is divided into four cavities. जो मैमल्स हैं ये सिलोमेट्स हैं, इनके अंदर ट्रू सिलोम मौजूद है, लेकिन जो सिलोम है ये डिफरेंट कैविटीज के अंदर डिवाइडेड है। उसके अलावा अगर हम मैमल्स के हार्ट की बात करें तो इनका जो हार्ट है वो फोर चैम्बर्ड है, यानी दो आरिकल और दो वेंट्रिकल। जो ब्लड है उसकी मिक्सिंग बिल्कुल भी नहीं होती। उसके अलावा the heart is four chambered, sinus venosus is absent, the red blood corpuscles are without nucleus. Birds के अंदर हमने देखा इनके जो रेड ब्लड सेल्स थे उनके अंदर न्यूक्लियस मौजूद था, लेकिन मैमल्स के अंदर न्यूक्लियस मौजूद नहीं होता जब रेड ब्लड सेल्स मैच्योर हो जाते हैं, सिवाय कैमल के। कैमल के अंदर जो रेड ब्लड सेल्स होते हैं उनके अंदर न्यूक्लियस मौजूद होता है। उसके अलावा रीनल पोर्टल सिस्टम इनके अंदर एब्सेंट होता है। अगर मैमल्स के हम ब्रेन की बात करें तो brain has large cerebrum and cerebellum. इसी तरीके से जो ऑप्टिक लोब्स हैं, optic lobes are divided into four lobes called corpora quadrigemina. इसी तरीके से corpus callosum connect the two cerebral hemispheres internally. और अगर हम इनके अंदर क्रेनियल नर्व्स की बात करें तो they have 12 pairs of cranial nerves. अगर हम ईयर की बात करें तो इनके अंदर एक्सटर्नल ईयर पिन्ना की फॉर्म के अंदर मौजूद है और जो इंटरनल ईयर जो है ईयर के तीन पार्ट्स यानी एक्सटर्नल, मिडल और इंटरनल मौजूद है। एक्सटर्नल पिन्ना भी मौजूद है। इसी तरीके से जो एग्स लेइंग मैमल है।
They are viviparous except egg laying mammal, जिसकी हमने बात की थी कि जो कि प्रोटोथीरिया के अंदर आते हैं। इनकी बॉडी के अंदर मैमरी ग्लैंड्स मौजूद हैं, बॉडी के ऊपर हेयर्स मौजूद हैं। जो मार्सुपियल मैमल हैं या जो पाउच मैमल है, ये अपने यंग वन को एक खास पाउच जिसको हम मार्सुपियम कहते हैं उसके अंदर रखते हैं जब तक वो इस काबिल ना हो जाए कि खुद से अपनी खुराक हासिल कर सकें। तो जो मैमल्स हैं ये एडवांस किस्म के एनिमल्स हैं, इनके अंदर मैमरी ग्लैंड्स मौजूद होते हैं, इनका किडनी जो है वो डेवलप होता है, हार्ट जो है फोर चैम्बर्ड है, इनके ट्वेल्व क्रेनियल जो नर्व्स मौजूद हैं और उसके अलावा इनकी जो बॉडी है इनके अंदर जितने भी स्ट्रक्चर हैं वो काफ़ी एडवांस हैं। इनके किडनी की हम बात कर लें, इनके हार्ट की बात कर लें, इनके रेस्पिरेटरी सिस्टम की बात कर लें और इनका जो सर्कुलेटरी सिस्टम है वो क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम है।